तेजस्वी का बीजेपी पर फिर हमला, 19 लाख में 19 नौकरी भी दी क्या? क्या बिहार के लोगों को मिलेगी नौकरी? बिहार में सत्ता परिवर्तन होने के बाद राजनीति तेज हो गई है। इसका कारण है तेजस्वी यादव द्वारा दिया गया रोजगार को लेकर बयान। अब बिहार में अपनी सत्ता गंवा चुकी बीजेपी लगातार उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को घेर रही है, लेकिन अब राजद नेता और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने बीजेपी को घेरा है। उन्होंने ट्विटर पर एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा है, हमारे और आदरणीय नीतीश जी के साथ आने के बाद पिछले कुछ वर्षों में पहली बार हिंदू मुसलमान मंदिर मस्जिद को छोड़ नौकरी, रोजगार और बेरोजगारी पर सकारात्मक विमर्श हो रहा है। ये हमारी उपलब्धि नहीं है तो क्या है? मुझे खुशी है कि हमारी पहल पर नौकरी के मसले पर सोई हुई पत्रकारिता भी जाग रही है। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने जो वीडियो शेयर की है उसमें वो मीडिया से बात कर रहे हैं। वहीं 10 लाख नौकरियों के वादे से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा, वादा हम पूरा करेंगे, भाजपा वाले थोड़ी ना पूरा करेंगे। आज मुख्यमंत्री ने भी इस मामले पर बात रखी है, लेकिन इनसे भी जरा पूछो कि 2 करोड़ नौकरियों का क्या हुआ। भाजपा के लोग करीब 2 साल सत्ता में रहे, 19 लाख में से 19 रोजगार भी दिया क्या? गौरतलब है कि तेजस्वी यादव द्वारा 10 लाख युवाओं को नौकरी देने के एक वादे को लेकर शुक्रवार को ट्विटर पर उनके और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के बीच जुबानी जंग छिड़ गई थी। सिंह ने तेजस्वी के एक ताज़ा इंटरव्यू के वीडियो का हिस्सा शेयर किया था, जिसमें वो बिहार के युवाओं में 10 लाख रोजगार दिए जाने से जुड़े एक सवाल का जवाब दे रहे थे। केंद्रीय मंत्री ने तेजस्वी पर तंज कसते हुए वीडियो के साथ ही ये भी लिखा था कि RJD के नेता ने 10 लाख रोजगार देने का वादा किया था, लेकिन वो उसे मुख्यमंत्री बनने पर पूरा करेंगे, अभी तो वो उप मुख्यमंत्री हैं। बिहार में राजनीतिक उलटफेर के बाद दोनों नेताओं के बीच इसी को लेकर सोशल मीडिया पर तीखी बहस शुरू हो गई है। सिंह के ट्वीट का जवाब देते हुए तेजस्वी ने उस इंटरव्यू का बड़ा हिस्सा शेयर किया था और कहा था कि श्रीमान जी, इतने बेशर्म मत बनिए, एक फुट लंबी चोटी रखने से कोई ज्ञानी नहीं बन जाता जैसे आप रखते हैं। आप लोगों की इन ओछी हरकतों, संपादित वीडियोज और सड़क छाप बयानों की बदौलत ही बीजेपी की ये दुर्दशा है। इन बेचारों का बिहार में कोई चेहरा नहीं है। केंद्रीय मंत्री ने तेजस्वी पर पलटवार करने में देरी नहीं की थी। उन्होंने जवाब देते हुए कहा था कि बिहार की धर्मनिरपेक्ष सरकार के शीर्ष नेताओं ने हिंदू प्रतीक चिन्ह टीका शिखा पर हमले शुरू कर दिए हैं। डेप्यूटी सीएम तेजस्वी ने कहा कि साल 2020 के विधानसभा चुनाव में RJD के चुनावी अभियान का नेतृत्व करते हुए उन्होंने 10 लाख रोजगार देने का जो वादा किया था उसे नई सरकार पूरा करेगी और मुख्यमंत्री Nitish Kumar इसे लेकर गंभीर हैं। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिन्दी के साथ।